Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, प्रस्तुत है आज की ब्रेकिंग न्यूज़। बड़ी खबर, अभी स्कूल कॉलेज खुलने के आसार नहीं, जानिए क्या कहते हैं शिक्षा जगत के जानकार। शिक्षा संस्थान में गड़बड़ी पर तत्कालीन डीआर निलंबित, जनपद के समस्त प्राथमिक एवं कंपोजिट विद्यालय खोलने के संबंध में आदेश। यूपी पुलिस एसआई भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी होने के इंतजार में अभ्यर्थी। एलटी ग्रेड के हजारों पद खाली, छात्रों को नए विज्ञापन का इंतजार। यूपी के इन जिलों में घने कोहरे छाए रहने के आसार। सरकारी सुविधाएँ लेने वाले स्कूल शुल्क प्रतिपूर्ति के हकदार नहीं। रोक के बावजूद स्मार्टफोन की एंट्री, बेदाग टीटी कराना चुनौती। आइए देखते हैं दोस्तों खबरें विस्तार से। जी हाँ दोस्तों, आप देख पा रहे हैं खबरें विस्तार से KINSMAN eHUB यूट्यूब चैनल पर। विवाद, अनुप्रिया पटेल की छोटी बहन ने मुख्यमंत्री से की थी शिकायत। चार सदस्यीय कमेटी की जाँच में आरोप सही मिले। कानपुर संवाददाता doctor Sonelal Patel senior secondary school Juhi का संचालन करने वाली संस्था डॉक्टर सोनेलाल पटेल शिक्षा संस्थान के चुनाव में गड़बड़ी करने के आरोप में तत्कालीन deputy registrar chits and funds Arvind Kumar Uttam को निलंबित कर दिया है। वर्तमान में वह डॉक्टर राम मनोहर लोहिया विधि विश्वविद्यालय लखनऊ में वित्त अधिकारी हैं। अपर जिलाधिकारी सत्येंद्र कुमार सिंह को विद्यालय का रिसीवर नियुक्त किया गया है। संस्था व विद्यालय की स्थापना डॉक्टर सोनेलाल पटेल ने की थी। डॉक्टर पटेल की अविवाहित और सबसे छोटी पुत्री और केंद्र में राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल की बहन अमन ने सीएम, पुलिस आयुक्त और डीएम को एक शिकायती पत्र भेजा। इसमें कहा गया था कि उनकी संस्था में सभी बहनें, उनके पति और माता के अलावा एकमात्र बाहरी व्यक्ति शिवराज सिंह संस्था के सदस्य थे। अमन ने आरोप लगाया कि जनवरी 2016 में तत्कालीन डीआर कानपुर मंडल की मिली भगत से एक फर्जी चुनाव कराया गया था। बड़ी खबर, अभी स्कूल कॉलेज खुलने के आसार नहीं, जानिए क्या कहते हैं शिक्षा जगत के जानकार। दोस्तों खबर है मुरादाबाद से, व्हेन स्कूल कॉलेज ओपन. माध्यमिक और सीबीएसई बोर्ड के स्कूलों में अभी तक बच्चों का पचास फीसद पाठ्यक्रम भी पूरा नहीं हुआ था कि कोरोना ने एक बार फिर पढ़ाई पर पानी फेर दिया। सभी स्कूल कॉलेज बंद हैं और बच्चे घरों पर हैं। कोरोना संक्रमण की तेज रफ्तार को देखते हुए आगे भी स्कूल कॉलेज खुलने के आसार नहीं है। ऐसे में अब ऑनलाइन पढ़ाई का ही विकल्प बचा है। इसके चलते स्कूल प्रबंधन व अधिकारी पूरी तरह से ऑनलाइन पढ़ाई की तैयारी में लग गए हैं। परीक्षाएं ऑनलाइन होंगी या ऑफलाइन, इसको लेकर अभी कोई निर्देश नहीं आए हैं। हालाँकि स्कूल प्रबंधन ने दोनों तरीके से परीक्षाएँ कराने की अपनी तैयारियाँ कर रखी हैं। सरकारी, निजी और सहायता प्राप्त 335 माध्यमिक और सीबीएसई बोर्ड के 50 विद्यालय अमरोहा जिले में संचालित है। इसमें करीब दो लाख से अधिक विद्यार्थी पंजीकृत हैं। पिछले दो साल से कोरोना संक्रमण के चलते सभी स्कूल बंद थे और अव्यवस्थित ढंग से ऑनलाइन पढ़ाई कराई जा रही थी। कोरोना संक्रमण पर नियंत्रण के बाद नए सत्र से सभी स्कूल कॉलेजों में पढ़ाई शुरू कराई गई। अभी बच्चों का ठीक से पचास फीसद कोर्स भी पूरा नहीं हुआ था। अचानक दिसंबर माह से कोरोना ने रफ्तार पकड़ ली। सुरक्षा के लिहाज से सभी स्कूल कॉलेजों को 16 जनवरी तक के लिए बंद कर दिया गया है। उधर कोरोना की रफ्तार और तेज हो गई है। प्रतिदिन संक्रमित होने वाले मरीजों का आंकड़ा सौ के आसपास रह रहा है, जिससे आगे भी स्कूल खुलने के आसार नहीं है। इसके चलते अभिभावक बच्चों के भविष्य को लेकर चिंतित हैं। डीआईओएस रामाज्ञा कुमार ने भी बताया कि कोरोना संक्रमण के चलते कॉलेज खुलने के आगे भी आसार कम है। शासन ने से भी अभी कोई गाइडलाइन नहीं मिली है। ऑनलाइन पढ़ाई कराकर बच्चों का पूरा कोर्स कराया जाएगा। सीबीएसई बोर्ड के जिला कोऑर्डिनेटर राहुल अग्रवाल ने कहा कि स्कूलों में भी पचास फीसदी पाठ्यक्रम ही पूरा नहीं हुआ है। स्कूल बंद करने का निर्णय सरकार ने जल्दबाजी में लिया गया है। यूपी पुलिस एसआई भर्ती परीक्षा का रिज़ल्ट जारी होने के इंतज़ार में अभ्यर्थी। यूपी पुलिस रिज़ल्ट 2021 उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड यूपीपीबीपीबी की नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस एसआई भर्ती परीक्षा में भाग लेने वाले लाखों अभ्यर्थी अपने रिज़ल्ट के इंतज़ार में हैं। 12 नवंबर 2021 से 2 दिसंबर 2021 तक चली एसआई भर्ती परीक्षा में भाग लेने वालों में से तमाम अभ्यर्थी पीटी की तैयारी में जुटे हैं, लेकिन रिज़ल्ट में देरी हुई तो अभ्यर्थी को दौड़ की तैयारी में लगने वाली मेहनत भी बढ़ सकती है। उम्मीद है कि यूपीपीबीपीबी की ओर से जल्द ही एसआई भर्ती की लिखित परीक्षा का रिज़ल्ट जारी कर दिया जाएगा। यूपी पुलिस एसआई भर्ती परीक्षा का रिज़ल्ट जारी होने के बाद अभ्यर्थी यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड की website U P P B P B dot G O V dot in पर चेक कर सकेंगे। भर्ती परीक्षा की आंसर की पहले ही जारी की जा चुकी है। इस पर आपत्तियाँ भी ली जा चुकी हैं। अब नतीजों का इंतज़ार ही है जो किसी भी दिन जारी किया जा सकता है। एसआई भर्ती की लिखित परीक्षा में पास अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षा पेट के लिए बुलाया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा केवल क्वालिफाइंग होगी, यानी इसके मार्क्स मेरिट में नहीं जुड़ेंगे। जो अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी क्वालिफाई कर लेंगे, उन्हें लिखित परीक्षा में प्राप्तांक के आधार पर बनी मेरिट के अनुसार मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा। लिखित परीक्षा में प्राप्तांक के आधार पर रिक्तियों के सापेक्ष अंतिम, अनंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों की लिस्ट तैयार की जाएगी। शारीरिक दक्षता परीक्षा पेट पुरुषों के लिए चार दशमलव आठ किलोमीटर की दौड़ अट्ठाईस मिनट अट्ठाईस मिनट में पूरी करनी होगी। महिलाओं के लिए दो दशमलव चार किलोमीटर की दौड़ सोलह मिनट में पूरी करनी होगी। आपको बता दें कि यूपी पुलिस एसआई भर्ती परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों ने परीक्षा में धांधली का आरोप लगाकर फिर से परीक्षा कराने की मांग की थी। कुछ लोग इसे लेकर लखनऊ में भी प्रदर्शन किया था। धांधली के आरोपों पर भर्ती बोर्ड ने दिया था जवाब। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ ने यूपी पुलिस में एसआई के नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर भर्ती के लिए हुई परीक्षा में धांधली के आरोपों को निराधार बताते हुए खारिज कर दिया था। यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड ने कहा कि सोशल मीडिया पर हैशटैग यूपीएसआई दो हज़ार इक्कीस स्कैम और यूपीएसआई स्कैम दो हज़ार इक्कीस के साथ किए गए ट्वीट पूरी तरह भ्रामक हैं। बोर्ड ने अभ्यर्थियों से अनुरोध करते हुए कहा कि वह अफवाहों पर भरोसा न करें और आधिकारिक जानकारी के लिए भर्ती बोर्ड की website U P P B P B dot G O V dot in पर चेक करें। एल टी ग्रेड के हज़ारों पद खाली, छात्रों को नए विज्ञापन का इंतज़ार। प्रयागराज एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती के हज़ारों पद रिक्त पड़े हैं। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की ओर से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को अधियाचन भी भेजा जा चुका है और अभ्यर्थियों को महीनों से भर्ती शुरू होने का इंतज़ार है। वर्ष 2018 के बाद एल टी ग्रेड शिक्षक की कोई नई भर्ती आयोजित नहीं की गई है। भर्ती के इंतजार में अभ्यर्थी ओवर एज हो रहे हैं। अभ्यर्थियों ने आयोग से मांग की है कि नई भर्ती का विज्ञापन शीघ्र जारी किया जाए। एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती जो 2018 के तहत 15 विषयों में एल टी ग्रेड शिक्षक के दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। आयोग ने भर्ती परीक्षा का परिणाम विषयवार टुकड़ों में जारी किया था। योग्य अभ्यर्थी न मिलने और अर्हता के विवाद के कारण चार हज़ार से अधिक पद खाली रह गए। कंप्यूटर विषय में एलटी ग्रेड शिक्षकों के एक हज़ार छः सौ सड़सठ पदों के मुकाबले केवल छत्तीस पदों पर चयन हुआ था और बाकी पद खाली रह गए थे। विज्ञान में एक हज़ार पैंतालीस पदों में से केवल चौरासी पर चयन हुआ था और शेष पद रिक्त रह गए। गणित विषय का रिजल्ट भी काफ़ी खराब था। एक हज़ार पैंतीस पदों में से चार सौ पैंतीस पदों पर चयनित अब अभ्यर्थी चयनित हुए थे और बाकी पद रिक्त रह गए। वहीं अर्हता के विवाद के कारण कला विषय में तकरीबन ढाई सौ अभ्यर्थियों का रिज़ल्ट जारी होने के बाद चयन निरस्त किया जा चुका है। इसके अलावा हिंदी में अर्हता के विवाद के कारण सैकड़ों अभ्यर्थियों की नियुक्ति फंसी हुई है। वहीं शारीरिक शिक्षा एवं कुछ अन्य विषय में भी योग्य अभ्यर्थी न मिलने के कारण कुछ पद रिक्त रह गए थे। सूत्रों का कहना है कि माध्यमिक शिक्षा निदेशालय से आयोग को एलटी ग्रेड शिक्षकों को तकरीबन 1200 पदों का अधियाचन मिल चुका है, लेकिन नई भर्ती के लिए विज्ञापन अभी जारी नहीं हुआ है। चर्चा यह भी है कि 2018 की एलटी ग्रेड परीक्षा में जो पद रिक्त रह गए थे, उनका अधियाचन निदेशालय ने आयोग को नहीं भेजा है। तीन साल से एलटी ग्रेड शिक्षक की कोई नई भर्ती न होने के कारण बड़ी संख्या में अभ्यर्थी ओवर एज हो रहे हैं। विज्ञापन जारी होने में जितनी देरी होगी, ओवर एज अभ्यर्थियों की संख्या भी बढ़ती जाएगी और वह परीक्षा में शामिल होने से वंचित रह जाएँगे। प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान एवं अन्य प्रतियोगी छात्रों ने मांग की है कि माध्यमिक शिक्षा निदेशालय आयोग को एलटी ग्रेड शिक्षक के सभी रिक्त पदों का अधियाचन शीघ्र भेजें और आयोग उन पदों का, पदों पर भर्ती का विज्ञापन जल्द जारी करे जिनका अधियाचन प्राप्त हो चुका है। कानपुर सहित आसपास के जिलों में शीतलहर ने शुक्रवार को हाड़ कपाने वाली ठंड का एहसास कराया। रात का पारा दो डिग्री लुढ़क कर चार दशमलव चार डिग्री सेल्सियस पर आ गया। अधिकतम तापमान एक डिग्री कमी के साथ अठारह दशमलव चार डिग्री रहा। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है कि पूरे सप्ताह शीतलहर चलेगी, अब पाला भी पड़ेगा। बुज़ुर्ग सुबह टहलने न निकले, सर्दी से बचाव करते रहें। सीएसए विश्वविद्यालय में स्थापित मौसम विज्ञान विभाग के प्रमुख डॉक्टर एस एन सुनील पांडे ने बताया कि अगले 24 घंटे के दौरान उत्तर प्रदेश के मध्य क्षेत्र के अलावा दक्षिणी, पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्रों में जमकर ठंड पड़ेगी। हरियाणा और उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश के आसपास के हिस्सों पर चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। साथ ही दूसरा चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र दक्षिण पश्चिम बंगाल की खाड़ी के ऊपर बन गया है। इसी वजह से प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में रात के समय पाला पड़ने के आसार हैं। इस सप्ताह प्रदेश के मध्य क्षेत्र में आसमान साफ़ रहने के कारण बारिश के आसार नहीं है। ठंड में हार्ट फेल दो की जान गई। ठंड में हार्ट फेल होने से कार्डियोलॉजी में दो मरीज़ की गुरुवार की रात मौत मौत हो गई। वहीं शुक्रवार को सुबह आठ बजे से रात आठ बजे तक कार्डियोलॉजी इमरजेंसी में 120 मरीज़ और ओपीडी में चार सौ छियानवे मरीज़ आए। इनमें से चौबीस मरीज़ भर्ती किए गए, छह माइनर और उन्नीस मेजर ऑपरेशन हुए। सभी एक सौ चालीस बेड फुल हैं। उधर हाई अलर्ट इमरजेंसी में ब्रेन स्ट्रोक के भी कई मरीज़ पहुँचे हैं। सरकारी सुविधाएँ लेने वाले शुल्क प्रतिपूर्ति के हकदार नहीं, शासन से सभी विद्यालयों का मांगा ब्यौरा। लखनऊ प्रदेश के ऐसे विद्यालय जो निःशुल्क या रियायती दर पर सरकार से कोई भूमि, भवन, उपकरण या अन्य सुविधाएँ लेने के कारण छात्र छात्राओं को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए पहले से ही वचनबद्ध है। ऐसे विद्यालय वचनबद्धता की सीमा तक प्रतिपूर्ति के हकदार नहीं होंगे। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने इस संबंध में निर्देश जारी किए हैं। असल में निःशुल्क व अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के तहत गरीब बच्चों का निजी स्कूलों में सरकार दाखिला करा रही है। बड़ी संख्या में स्कूल छात्र छात्राओं को प्रवेश देने में आनाकानी कर रहे हैं। इसी शिकायत पर बेसिक शिक्षा विभाग ने गंभीर रुख अपनाया है और स्कूलों की मान्यता छीनने तक का अल्टीमेटम दे दिया है। इससे संबंधित विद्यालयों की ओर से फ़ीस प्रतिपूर्ति के लिए मांग पत्र जिला कार्यालय में उपलब्ध कराकर भुगतान करने के लिए अनुरोध किया जाता है। अधिनियम के तहत निजी विद्यालयों की ओर से राज्य सरकार व स्थानीय अथॉरिटी से किसी प्रकार का अनुदान या भूमि प्राप्त की गई है, ऐसे विद्यालयों की ओर से फ़ीस प्रतिपूर्ति की मांग नहीं की जाएगी। साथ ही अधिनियम के तहत बच्चों का प्रवेश लिया जाएगा।
संयुक्त सचिव स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग नई दिल्ली मनीष गर्ग ने शासन से रिपोर्ट मांगी है। ऐसे निजी स्कूल जिन्होंने सरकार से अनुदान या रियायती दरों पर भूमि प्राप्त की है, सूचना तय प्रपत्र पर बीस जनवरी तक भेजी जाए। रोक के बावजूद स्मार्टफोन की एंट्री, बेदाग टीटी कराना चुनौती। प्रयागराज 28 नवंबर को पेपर लीक के कारण निरस्त होने के बाद दोबारा तेईस जनवरी को होने जा रही उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा को बेदाग कराना परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के लिए किसी चुनौती से कम नहीं। सबसे बड़ी समस्या है कि तमाम केंद्रों पर स्मार्टफोन पर रोक नहीं लग पा रही। शासन ने पिछली कई परीक्षा से आदेश कर रखा है कक्ष निरीक्षक, शिक्षक, केंद्र व्यवस्था प्रधानाचार्य, स्टाफ और निरीक्षण पर आने वाले अफसरों और मजिस्ट्रेट के पास केंद्र के अंदर स्मार्टफोन नहीं होना चाहिए। केवल कीपैड वाला सामान फोन बातचीत के लिए रह सकता है, लेकिन जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यालय के बाबू और कई स्कूलों के प्रधानाचार्य व स्टाफ परीक्षा के दौरान भी स्मार्टफोन का चोरी से इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, ये रहा आज का ब्रेकिंग न्यूज़। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।